नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Channel Knowledge Sathi पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी बीमारी के बारे में जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन है, उसका नाम है Hepatitis B. दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Hepatitis B के बारे में, वो क्या होता है, कैसे होता है, उसके टाइप्स कितने हैं, Hepatitis B के लक्षण क्या-क्या होते हैं और Hepatitis B को आप अपने घर पर ही कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो। Hepatitis B एक वायरस है जो कि लीवर को इन्फेक्ट करता है। ज़्यादातर लोग इससे इन्फेक्ट होने पर कुछ समय बाद खुद ही ठीक हो जाते हैं, यानी कि वो खुद ही बेहतर महसूस करने लगते हैं और जिसे हम एक्यूट Hepatitis B कह सकते हैं। लेकिन कभी-कभी इन्फेक्शन लंबे समय तक भी रह सकता है, जिसे हम क्रोनिक Hepatitis B कहते हैं। ये क्रोनिक इन्फेक्शन ही लीवर को नुकसान पहुंचाता है। वायरस से इन्फेक्टेड इन्फेंट्स और छोटे बच्चों को क्रोनिक हेपेटाइटिस होने का ज़्यादा खतरा रहता है। और कभी-कभार ऐसा भी होता है कि आप Hepatitis B से इन्फेक्टेड होते हो और आपको इस बीमारी का पता भी नहीं चलता। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसके सिम्टम्स बहुत ही सामान्य होते हैं जो कि स्टार्टिंग में दिखाई नहीं देते हैं, और इसके सिम्टम्स नज़र आते भी हैं तो वो फ्लू के सिम्टम्स जैसे ही लगते हैं। लेकिन दोस्तों, इस कंडीशन में भी आप इससे अपने आसपास के लोगों को इन्फेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि Hepatitis B की बीमारी होती क्या है। पीलिया या हेपेटाइटिस एक लीवर डिसऑर्डर है जो कि कई सारे कॉजेज की वजह से हो सकता है। पीलिया होने पर किसी व्यक्ति को सिर दर्द, लो ग्रेड फीवर, वॉमिटिंग, भूख कम लगना, स्किन में खुजली होना और लेथार्जी जैसी समस्याएं होती हैं। स्किन और आइज का वाइटिश पार्ट जो है वो येलो हो जाता है और इसमें पेशेंट का स्टूल ज़्यादा येलो हो जाता है और यूरिन जो है वो थिक हो जाता है। तो दोस्तों, ऐसे में कुछ घरेलू उपचार हैं जो कि आपकी काफ़ी मदद कर सकते हैं। ऐसे ही कुछ घरेलू उपचारों के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो अगर आप भी इन उपायों के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। तो हम बात करते हैं अपने सबसे पहले उपाय के बारे में। सबसे पहला हमारा उपाय है मूली का रस और पत्ते। मूली के हरे पत्ते पीलिया में काफ़ी फायदेमंद माने जाते हैं। मूली के रस में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि ब्लड और लीवर से एक्स्ट्रा बिलीरुबिन को निकाल देने में हेल्प करते हैं। पीलिया या हेपेटाइटिस में पेशेंट को दिन में दो से तीन ग्लास मूली का रस जरूर पीना चाहिए।
दोस्तों, हमारा दूसरा घरेलू उपाय है टमाटर का रस। टमाटर का रस पीलिया में बहुत फायदेमंद होता है। इसमें विटामिन सी पाया जाता है, जिसकी वजह से ये लाइकोपिन से भरपूर होता है। इसके रस में आप थोड़ा सा नमक और काली मिर्च मिलाकर पी सकते हैं। दोस्तों, आप टोमेटो सूप बनाकर भी पी सकते हैं। हमारा अगला उपाय है आंवला। आंवला विटामिन सी का एक अच्छा सोर्स है। आप आंवले को कच्चा या फिर सुखाकर खा सकते हैं। इसके अलावा आप आंवले का जूस पी सकते हैं। इससे आपको इस इन्फेक्शन से बहुत राहत मिलती है। दोस्तों, आप इस बीमारी में नींबू और पाइनएप्पल का जूस भी पी सकते हैं। नींबू का रस पीने से पेट साफ होता है। इसे रोज खाली पेट सुबह पीना पीलिया में काफ़ी बेनिफिशियल माना जाता है। इसके अलावा पाइनएप्पल भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। पाइनएप्पल अंदर से पेट के सिस्टम को साफ रखता है, जिससे आपका लीवर भी हेल्दी रहता है। अब दोस्तों, हम बात करते हैं अपने अगले घरेलू उपचार की। उसमें आता है नीम। नीम में कई टाइप्स के एंटीवायरल इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ये हेपेटाइटिस के इलाज में भी बेनिफिशियल होता है। ये लीवर में प्रोड्यूस होने वाले टॉक्सिन को डिस्ट्रॉय करने में कैपेबल होता है। इसकी पत्तियों के साथ में शहद मिलाकर सुबह-सुबह पीने से लाभ मिलता है। दोस्तों, आप Hepatitis-B के इलाज में अर्जुन की छाल का भी यूज कर सकते हैं। अर्जुन के पेड़ की छाल हार्ट और यूरिन सिस्टम को अच्छा बनाने के लिए मानी जाती है। हालांकि दोस्तों, इसमें मौजूद एल्केलाइड लीवर में कोलेस्ट्रॉल के प्रोडक्शन को रेगुलेट करता है और इससे ही आपकी हेपेटाइटिस की समस्या भी दूर हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों, हेपेटाइटिस से बचने के और भी कई सारे उपाय हैं, जैसे कि बच्चों को हेपेटाइटिस से बचाव के लिए समय पर टीका लगवाएं। Preserve food, cake, pastry, chocolate, alcohol और सोडा वाले ड्रिंक से परहेज करें। करेले के पत्ते के रस को हरितकी के साथ यूज करने पर पीलिया रोग खत्म हो जाता है। मकोई के रस को सुबह शाम पीने से पीलिया रोग में लाभ मिलता है। गन्ने का रस दिन में आप दो बार जरूर पिए। गिलोय का रस पाँच ग्राम सुबह और पाँच ग्राम शाम को पिए। जल को उबाल कर और छान कर पिए। कच्चे नारियल का पानी पीना भी बहुत ही लाभकारी है। दही में पानी मिलाकर आप इसकी छाछ बना सकते हैं और उसका यूज कर सकते हैं। पपीते का यूज करें। दोस्तों, ये सारे उपाय ऐसे हैं जो कि आसानी से आपके घर में अवेलेबल हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर किसी को बहुत ज़्यादा सीरियस सिम्टम्स हैं तो उसको जल्द से जल्द अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। तो दोस्तों, ये थे कुछ घरेलू उपाय जिनका यूज़ करके आप हेपेटाइटिस को घर पर ही ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए दोस्तों, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।